गलती और माफ़ी, महर्षि महेश योगी जी का अंग्रेज़ी संदेश का हिंदी अनुवाद। प्रश्न, माफ़ी की भूमिका क्या होगी? दूसरे शब्दों में, जब हम सहजता से भड़क जाते हैं तो क्या यह सही नहीं माना जाता और माफ़ी मांगना? महर्षि, बहुत अच्छा। ये अच्छी गुणवत्ता है। किसी से माफ़ी मांगते हुए गलती से आप कुछ कह देते हैं तो अगले पल हम गलती सुधार सकते हैं। गलती का सुधार अप्रकार प्राकृतिक नहीं है, ये स्वाभाविक है। एक गलती का सुधार। तो अगर मैं किसी को कुछ कहता हूँ और अगले ही पल मैं उस कथन को ठीक करना चाहता हूँ, ठीक है, माफ़ करना, मेरा मतलब ये था, भले ही यह पूरी तरह से विपरीत क्यों ना हो, क्योंकि अगर मैं कुछ कह सकता हूँ तो दूसरी बात भी कह सकता हूँ। हँसी, अगर मुझे ये बात कहने के लिए कुछ नहीं रोका है तो मैं यह दूसरी बात क्यों नहीं कह सकता? मुझे खुद को सुधारने से कोई नहीं रोक पाएगा। और सुधार बहुत ईमानदार है और ये अच्छा जीवन दिखाता है। ये सिर्फ़ अच्छी ज़िंदगी दिखाता है। अगर मैंने कुछ लिखा है तो अगले पल कहता हूँ, नहीं, मुझे ये नहीं लिखना चाहिए था। मैं उसे लिखता हूँ, नहीं, उस पत्र का ध्यान मत लेना, मेरा मतलब ऐसा ही है। ये सादगी, ईमानदारी, अच्छा स्वभाव, अच्छा चरित्र दिखाता है। इंसान के चरित्र का पता चलता है। अगर मुझसे गलती हुई है तो ठीक है, गलती का मतलब क्या है, मैं संशोधन कर सकता हूँ। अगर मैं कुछ ऐसा कह सकता हूँ तो मैं भी कुछ कह सकता हूँ। ये क्या है? और सबको पता है कि कुछ सोचने के बाद विचार बदल जाते हैं, ये बहुत स्वाभाविक है। लेकिन अगर मैं सीधे बाहर नहीं आया और फिर कोशिश करने के लिए मैं गलत नहीं था, लेकिन फिर भी मैं दूसरी बात का मतलब था। कुछ यानी उस हेर फेर की बात, ये इसके लायक नहीं है, ये इसके लायक नहीं है। अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगना साहसिक कार्य है, अच्छा चरित्र है, इससे अच्छा साफ जीवन दिखता है, बस इतना ही है। लेकिन फिर भी बेहतर है वो राज्य जहाँ हम गलती नहीं करते, इसलिए हमें सुधारना नहीं पड़ता। सही करने का मतलब है एक कलाकार एक डॉट डालता है और फिर उस डॉट को मिटाता है। गलत डॉट या स्पॉट को मिटा देना अच्छा है, लेकिन इसे पहले उदाहरण में न डालना ही बेहतर है। जय गुरुदेव।